बच्चों, आज हम जानेंगे कार्तिक स्वामी जी के जीवन से जुड़ी एक महत्वपूर्ण घटना के बारे में। ये वही कार्तिक स्वामी हैं जिन्हें भगवान स्कंद, मुरुगन, षडानन, कार्तिकेय, गुह आदि नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने असुर राज ताड़कासुर से प्रताड़ित देवताओं की प्रार्थना पर युद्ध में उनका सेनापति होना स्वीकार किया और ताड़कासुर का वध करके देवताओं को उनका स्थान दिलाया। ऋग्वेद के अक्ष मालिका उपनिषद के अनुसार ज्ञान, बुद्धि और विवेक के संगम कार्तिकेय जी ने स्वयं प्रजापति ब्रह्मा जी को भी अक्षमाला संबंधी उपदेश दिया था। देवताओं से पूजित देवाधिदेव महादेव के पुत्र कार्तिक स्वामी जी एक दिन अपनी सवारी मोर पर बैठकर भगवान सूर्यदेव से मिलने गए। वहां पहुंचने पर दिव्य तेज से परिपूर्ण सूर्यदेव उनका आदर सत्कार करने के लिए पूजा की थाली ले आए। परंतु ये क्या, जैसे ही सूर्यदेव कार्तिक स्वामी जी की पूजा करने लगे, तभी उन्होंने पास ही एक सुंदर विमान को जाते देखा। विमान में कौन बैठा है ये देखकर सूर्य नारायण ने कार्तिक स्वामी का पूजन रोक दिया और विमान में सवार एक महान आत्मा का आवाहन कर उनका पूजन किया। तत्पश्चात वो विमान आगे चला गया। तब सूर्य नारायण कार्तिक जी की पूजा के लिए दूसरी थाली ले आए। तभी उन्होंने फिर से एक दूसरे विमान को जाते देखा। बिना विलंब किए सूर्यदेव ने दूसरे विमान में बैठे पुण्यात्मा का भी हार्दिक आवाहन और पूजन किया। तत्पश्चात विमान के आगे निकल जाने पर भगवान सूर्य नारायण कार्तिक स्वामी जी के लिए तीसरी थाली ले आए और उनका पूजन करने लगे। ये सब देखकर कार्तिक स्वामी जी ने उत्सुकतावश प्रश्न किया, सूर्यदेव, विश्व वंदनीय भगवान शंकर का पुत्र होने पर भी आखिर किस कारणवश आपने उन आत्माओं का पूजन मुझसे पहले किया? कृपया बताइए। मधुर मुस्कान देते हुए सूर्यदेव ने बताया कि पहले विमान में प्राणी मात्र के परम हितैषी ब्रह्म ज्ञानी सदगुरु थे, जो सत्संग रूपी ज्ञान भक्ति देकर अकारण ही सबके दुख दूर करने का कार्य करते थे। ऐसे गुरु के आगे स्वयं भगवान अपना सर नवाते हैं, इसीलिए मैंने पहले उनका स्वागत किया। प्रसन्नचित कार्तिक स्वामी बोले, अच्छा, तो क्या दूसरे विमान में भी ऐसे ही गुरु थे? कार्तिक जी का संशय दूर करते हुए सूर्यदेव बोले, नहीं, दूसरे विमान में ब्रह्म ज्ञानी गुरु नहीं, बल्कि ऐसे सदगुरु का कार्यक्रम आयोजन करने वाला सत्पात्र शिष्य था, जो सदा तन मन धन से तत्परता के साथ गुरु सेवा कार्य करता था। दूसरी बार उसी सत्शिष्य का स्वागत किया।
ब्रह्मज्ञानी गुरु और उनके शिष्य की दिव्य महिमा जानकर कार्तिक स्वामी अत्यंत हर्षित हुए और लोक कल्याण के निमित्त सूर्य देव से बोले कि आपकी और हमारे संवाद की इस महत्वपूर्ण ऊंची घटना को भविष्य में जो कोई भी सुनेगा अथवा सुनाएगा, उसके सब पाप ताप अवश्य मिटेंगे और उसे हजार कपिला गौदान करने का भी फल प्राप्त होगा। बच्चों, पूज्य बापूजी बताते हैं कि किसी भी तरह के दान से कहीं अधिक कल्याणकारी है संत महापुरुषों के सत्संग ज्ञान का दान। ऐसा करने वालों को तो धन्यवाद है ही, उनके माता-पिता को भी धन्यवाद और इस दिव्य सेवा के लिए जो उत्साहित करे उन्हें भी धन्यवाद। ऐसे लोग अपनी सात-सात पीढ़ियां तार लेते हैं। ऐसे लोगों के विषय में भगवान शिव जी कहते हैं, धन्या माता पिता धन्यो गोत्रम धन्यम कुलोद्भवः धन्या च वसुधा देवी यत्र स्याद् गुरु भक्तता।